गाइस ट्रेडिंग व्यू की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप कैसे ट्रेडिंग व्यू के अंदर मल्टिपल चार्ट को ओपिन कर सकते हैं मतलब आप कैसे एक से ज्यादा चार्ट को एक स्क्रीन के उपर देख सकते हैं उसको मोनिटर कर सकते हैं सो सबसे पहले आपने trading view application या trading view web के अंदर चार्ट open करना है ठीक है चार्ट open करने के बाद आपने simply जाना है select layout पे आपने इसके उपर क्लिक करना है and then यहाँ पर आप कोई भी layout select कर सकते है let's say अगर आप दो charts देखना चाहते है तो आपने यहाँ पर इस layout को select करना है अगर आप तीन देखना चाहते है तो इसको करना है and यहाँ पर बहुत सारे layout से so जिस layout को आप select करना चाहते है यहाँ से आप select कर सकते है so for example मैं दो charts को monitor करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर इस layout को select कर लेता हूँ correct कर लेने के बाद यहांपर आप देख सकते हैं कि हमारे पास दूसरा भी एक चार्ट open हो चुका है तो आपने इस चार्ट के आपने इसका सिम्बल जो है इसको change करना है लटसे अगर आप किसी दूसरे coin को या किसी दूसरे asset को monitor करना 자ाते है तो आपने सो आप इसी तरह ट्रेडिंग व्यू के अंदर मल्टिपल चार्ट को बिन कर सकते हैं देन आप उसको मॉनिटर कर सकते हैं यूजिंग देस आप्शन लेयाउट ठीक है सो देट सेट प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा इन चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना बूलिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए ठेक केर और गुडबाए